हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल फरतक क्लासेस में। तो गाइस, इस क्लास के अंदर बहुत ही शानदार टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। हम बात करेंगे भारत के मंदिर, मस्जिद एवं गुरुद्वारे के बारे में, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आपकी प्रीवियस एग्जाम के क्वेश्चन पूछे गए थे और आपकी आने वाले एग्जाम के अंदर डेफिनेटली पूछे जाएंगे। इस टाइप के क्वेश्चन है। ओके, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा, जिससे कि आपको इस वीडियो से फायदा मिल सके। गाइज, हमने सेट फर्स्ट कंप्लीट कर लिया है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के माध्यम से। आज जो हम बात करेंगे वो बात करने वाले हैं सेट सेकंड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। टोटल कितने क्वेश्चन है? 120 क्वेश्चन है। तो चलिए चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, बद्रीनाथ धाम किस शहर में स्थित है? बद्रीनाथ धाम की बात की गई है, कौन से शहर के अंदर ये स्थित है? तो यह स्थित है चमोली के अंदर। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। जितने भी क्वेश्चन है गाइस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस वीडियो को जरूर देखें। अगला क्वेश्चन देखिए, हरिद्वार स्थित हर की पौड़ी का निर्माण कराया था। हरिद्वार के अंदर स्थित है हर की पौड़ी, उसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? इसका जो निर्माण करवाया गया था वो राजा विक्रमादित्य ने करवाया था। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, बढ़ते हैं हम अपने अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। अगला कि कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माता कौन है? कोणार्क का सूर्य मंदिर, यह तो आपका पता चल गया। कोणार्क के अंदर कौन सा मंदिर? सूर्य मंदिर, उसके निर्माता के बारे में पूछा गया है। तो इसका निर्माता कौन है? नरसिंह देव द्वितीय। ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, नागर एवं द्रविड़ है। ये कल सेट फर्स्ट के अंदर आपने बात की थी तीन शैलियों के बारे में, ठीक है, जिनमें से नागर एवं द्रविड़ है क्या है? भारतीय मंदिर स्थापत्य की दो प्रमुख शैलियां। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। जिस बच्चे ने सेट फर्स्ट देखा है, सेट फर्स्ट के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखा है, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाएगा सेट सेकंड। अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत में सबसे पहले निर्मित सिनागोग किस राज्य में स्थित है? किसकी बात की गई है? सिनागोग की बात की गई, कौन से राज्य के अंदर यह स्थित है?
तो ये स्थित है कहां पे? महाराष्ट्र में। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। साथ ही साथ गाइज आप महाराष्ट्र की कैपिटल के बारे में, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, लोकसभा, राज्यसभा सीट और इसका गठन कब हुआ, इसके बारे में आप मेरे को कमेंट में आंसर जरूर करेंगे, क्योंकि आपकी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, बात करूंगा <coughs> सिनागोग के बारे में कि यहूदियों के प्रार्थना स्थल को कहते हैं सिनागोग। ध्यान रखना किसको कहते हैं? यहूदियों के प्रार्थना स्थल को, प्रार्थना स्थल को कहा जाता है। एक तरह से क्या होता है? यहूदी मंत्र, म, ये यहूदी क्या होता है? मंदिर होता है। अगला जो क्वेश्चन है कि एलोरा की गुफाएं और शैलकृत मंदिर है। एलोरा की गुफाएं आपको पता है, ठीक है, और शैलकृत मंदिर है किसके लिए है? बौद्ध और हिंदू के लिए है। आप कमेंट, आप आंसर करें इसका। तो गाइस एलोरा की गुफाएं और शैलकृत मंदिर है वो हिंदू, बौद्ध और जैन इन तीनों धर्मों के लिए है। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, यहाँ पे हिंदू की है, हिंदू धर्म भी, बौद्ध धर्म और जैन धर्म के मंदिर है। साथ ही साथ गाइस अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन का बटन आपको दिखाई दे रहा है उसको जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, आप कमेंट कर सकते हैं, इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए तो टेलीग्राम पर एक चैनल हमारा, उसको ज्वाइन करें, वहां पे आपको सभी प्रकार की पीडीएफ फाइल मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है। अगला जो क्वेश्चन है वो देखिए, बेलूर और हेलविड में निर्मित मंदिर डैश के हैं। बात की गई बेलूर और हेलविड के बारे में, तो ये जो मंदिर है वो बारहवीं शताब्दी से है। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है भगवान नटराज का प्रसिद्ध मंदिर जिसमें भरतनाट्य शिल्पकला है डैश में स्थित है। तो स्थित है कहां पे? चिदम्बरम में। ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है दक्षिणेश्वर मंदिर कहां स्थित है? बात की गई है दक्षिणेश्वर मंदिर के बारे में कि कहां पर यह स्थित है, कोलकाता के अंदर, हैदराबाद, चेन्नई या मैसूर के अंदर।
तो गाइस ये मंदिर है वो कोलकाता के अंदर स्थित है। ऑप्शन नंबर ए अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, पश्चिम बंगाल की राजधानी आपको पता है, यहाँ पे ममता बनर्जी कौन है, मुख्यमंत्री है। आप लोकसभा और राज्यसभा सीट के बारे में कमेंट में आंसर करेंगे। अगला मैं बात करूंगा कि लिंगराज मंदिर की नींव डाली थी। लिंगराज मंदिर की बात की गई, इसकी जो नींव डाली गई थी वो किसके द्वारा डाली गई थी? इसकी जो नींव डाली गई थी वो जजाति केसरी के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए अपना सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। कब? ग्यारहवीं शताब्दी में। ग्यारहवीं शताब्दी में बनाया गया था इसको, और यह शिव को समर्पित मंदिर है गाइस, लिंगराज मंदिर, जो ओडिशा के भुवनेश्वर जिले में स्थित है। कहां पे? एग्जाम में पूछा जाएगा कि लिंगराज मंदिर कहां पर स्थित है, तो ओडिशा के भुवनेश्वर जिले के अंदर स्थित है। ओके, अगला जो क्वेश्चन है कि उत्तरी धाम कहलाता है बद्रीनाथ। ऑप्शन नंबर ए अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला बात करूंगा कि पूर्वी धाम कहलाता है पुरी। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। बद्रीनाथ कौन सा है? उत्तरी धाम है, ठीक है। और पूर्वी धाम की बात करेंगे तो पुरी, नाम से स्पष्ट हो रहा है, पूर्वी पुरी धाम। ज्योतिष पीठ कहां अवस्थित है? ज्योतिष पीठ की बात की गई है, कहां पर अवस्थित है ये? तो गाइस ये है कहां पे? बद्रीनाथ के अंदर। ऑप्शन नंबर ए अपना क्या होगा, सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का, जिसको क्या बोलते हैं, उत्तरी धाम। अगला क्वेश्चन देखिए, संगेरी पीठ कहां अवस्थित है? तो यह है कहां पे? मैसूर में। ऑप्शन नंबर डी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। I hope कि गाइज आपको एक क्वेश्चन, आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। ओके, तो वीडियो को जरूर लाइक करें। अगला क्वेश्चन कि गोवर्धन पीठ कहां अवस्थित है? ये पुरी के अंदर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का, मींस कि पूर्वी धाम। अगला क्वेश्चन देखिए, शारदा पीठ कहां अवस्थित है? यह है द्वारिका के अंदर। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का।
क्वेश्चन है कि सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करना है। सूची फर्स्ट के अंदर अपन को दिया गया कि मंदिर के बारे में कि दिलवाड़ा का मंदिर, लिंगराज मंदिर, मीनाक्षी मंदिर, महाबोधि मंदिर, और सूची सेकंड के अंदर उनके स्थान के बारे में बताया गया है। ठीक है, कहां कहां पर है। अगर मैं बात करूं दिलवाड़ा का मंदिर के बारे में, ठीक है, तो दिलवाड़ा का जो मंदिर है वो कहां पे, माउंट आबू के अंदर। मीन्स कि एक का जो संबंध दो से है। कौन से ऑप्शन में दे रखा है? ऑप्शन नंबर आपको ए और डी में दे रखा है, लेकिन जो बाकी के जो ऑप्शन है उनको हम क्या करेंगे, कट कर देंगे। इसको बी और सी कैंसिल कर दिया। उसके बाद करेंगे लिंगराज मंदिर। मैंने अभी आपको बताया था लिंगराज मंदिर कहाँ पे, उड़ीसा के भुवनेश्वर के अंदर। तो बी का संबंध थ्री से किसमें दे रखा है, ए में भी दे रखा है और डी में भी दे रखा है। ठीक है, इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, अलग कर सकते हैं उनको। तो इसका क्या आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। मीनाक्षी मंदिर का संबंध किससे है, मदुरै से है। और महाबोधि मंदिर का संबंध किससे है, बोधगया से। तो ऑप्शन नंबर डी अपना, सॉरी ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, सूची फर्स्ट सूची सेकंड को सुमिलित करना है। रामेश्वरम, द्वारिका, सारनाथ, महाकाल मंदिर। ठीक है, ये तो हो गई सूची फर्स्ट में। और सूची सेकंड के अंदर उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात, मध्य प्रदेश स्थान के बारे में बताया गया। तो कहां कहां पर यह स्थित है। अगर मैं बात करूं रामेश्वरम के बारे में तो कहां पे, तमिलनाडु के अंदर। द्वारिका की मैं बात करूं तो गुजरात के अंदर। सारनाथ की अगर मैं बात करना चाहूं तो सारनाथ कहां पे है, सारनाथ का स्थान उत्तर प्रदेश के अंदर है। और महाकाल मंदिर कहां पर है, मध्य प्रदेश के अंदर। तो ऑप्शन नंबर ए अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, कौन सुमेलित नहीं है उसके बारे में अपन को बताना है। तो गाइस वो है बृहदेश्वर मंदिर कोणार्क के अंदर। ऑप्शन नंबर डी ही अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। बृहदेश्वर मंदिर कहां पर स्थित है, यह है तमिलनाडु के अंदर। ठीक है, और किसको, भगवान शिव को समर्पित है यह मंदिर, महादेव को, भगवान शिव महादेव को समर्पित है ये। ओके, जैसे गोमतेश्वर मूर्ति कहां, श्रवणबेलगोला। महाकालेश्वर मंदिर कहां, उज्जैन। अग्रन सिंह मूर्ति कहां, हम्पी। उसी प्रकार से बृहदेश्वर मंदिर कहां पे, तमिलनाडु के अंदर स्थित है, भगवान शिव को समर्पित है। अगला क्वेश्चन है कि मीनाक्षी मंदिर, मीनाक्षी मंदिर कहां अवस्थित है, तो यह है कहां पे, मदुरै के अंदर। ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, महावीर के ज्ञानोपलब्धि महावीर के ज्ञानोपलब्धि स्थल के निकट एक पहाड़ी गुफा है जो जैनियों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। यह यह कहां स्थित है, कौन सी जगह पर यह स्थित है? तो गाइस स्थित है कहां पे? राजगृह के अंदर। ऑप्शन नंबर डी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन, जो क्या है? जैनियों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। समेत शिखर किस धर्म का तीर्थ स्थल है? बौद्ध का, जैन का, हिंदू, सिख धर्म का। इनमें से इनमें से समेत शिखर है वो किस धर्म का तीर्थ स्थल माना जाता है? तो ये माना जाता है जैन धर्म का, जैनियों का। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ठीक है, अगला क्वेश्चन कि देवदर स्थित प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण किस शासक द्वारा कराया गया था? यह पता चल गया कि देवदर के अंदर कौन सा मंदिर स्थित है? शिव मंदिर। उसका जो निर्माण है वो किस शासक के द्वारा कराया गया था? ये करवाया गया था राजा पूरनमल के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है महाबलीपुरम। महाबलीपुरम के रथ मंदिरों का निर्माण कराया गया था, किसके द्वारा करवाया गया था? यह करवाया गया था पल्लवों के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा? सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। और पल्लव थे वो प्राचीन दक्षिण भारत का एक राजवंश था। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है एलोरा के प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण किसने कराया था? यह करवाया गया था राष्ट्रकूट शासक कृष्ण फर्स्ट के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा? सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए कि खजुराहो स्थित मंदिर के निर्माण का श्रेय किसको जाता है? तो यह जाता है चंदेलों को। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा? सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, अढ़ाई दिन का झोपड़ा निर्माण किसने करवाया था? मैंने कल ही बात की थी, साठ घंटे के अंदर यह बनकर तैयार हो गया था, मीन्स की ढाई दिन के अंदर। तो इसका जो निर्माण किसने कराया था? इसका जो निर्माण करवाया गया था वो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा करवाया गया था। ऑप्शन नंबर ए अपना क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, जो मोहम्मद गोरी के आदेश पर, मीन्स की मोहम्मद गोरी का गवर्नर था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसके द्वारा करवाया गया था। कब करवाया गया था? ग्यारह सौ चौरानवे के अंदर।
अगला क्वेश्चन है कि महाबलीपुरम का रथ मंदिर किसने बनवाया था? महाबलीपुरम का रथ मंदिर किसके द्वारा बनाया गया था? यह बनाया गया था नरसिंह वर्मन के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, एलोरा के पहाड़ी मंदिर किसने बनवाया? एलोरा के जो पहाड़ी मंदिर है ये किसके द्वारा बनाया गया था, किस शासक के द्वारा बनाया गया था? तो यह बनाया गया था राष्ट्रकूटों के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, खजुराहो का कंदरिया महादेव मंदिर किसने बनवाया था, किसके द्वारा बनाया गया था?
हेलो।
हाँ
हाँ आ गया स्टैंड पर आ गया भैया मान तो ले जाइए एक बार।
ओके, ये बनाया गया था। ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला मैं बात करूंगा सूर्य मंदिर स्थित है। सूर्य मंदिर की बात की गई है, कहां पर स्थित है? पुरी में, सोमनाथ में, अमरनाथ में या कोणार्क में? तो गाइस ये स्थित है कोणार्क के अंदर। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, नटराज मंदिर अवस्थित है कहां पर? यह है चिदम्बरम में। ऑप्शन नंबर ए अपना क्या होगा, सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, विख्यात कंदारिया मंदिर महादेव स्थित, कंदारिया महादेव मंदिर स्थित है। विख्यात कंदारिया महादेव मंदिर कहां पर स्थित है गाइस? यह स्थित है खजुराहो में। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, रथ मंदिर स्थित है। रथ मंदिर के बारे में हमने पहले भी बात की है, तो रथ मंदिर कहां पर स्थित है? मामल्लपुरम में। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, बृहदेश्वर मंदिर स्थित है। बृहदेश्वर मंदिर की बात की गई है जिसके अंदर किसकी, भगवान शिव को समर्पित है ये मंदिर। कहां पर स्थित है? ये स्थित है तंजावुर में। ऑप्शन नंबर ए अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, महाबोधि मंदिर स्थित है। महाबोधि मंदिर की बात करूंगा तो कहां पर स्थित है? तो गाइस ये स्थित है कहां पे? बोध गया में। ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, रघुनाथ मंदिर स्थित है। रघुनाथ मंदिर की अगर मैं बात करना चाहूं कहां पर? श्रीनगर में, जम्मू में, अहमदाबाद में या गांधीनगर में? तो ये स्थित है जम्मू के अंदर। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है चौसठ योगिनी मंदिर स्थित है। चौसठ योगिनी मंदिर की बात की गई है, कहां पर यह स्थित है? तो गाइस ये खजुराहो में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, सास बहू मंदिर स्थित है। कई बच्चे हंस रहे होंगे नाम से ही, सास बहू मंदिर, कि सर ऐसा भी कोई मंदिर है क्या? सास बहू मंदिर की अगर मैं बात करना चाहूंगा तो स्थित है कहां पे? उदयपुर में। ऑप्शन नंबर ए अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, महाकालेश्वर मंदिर स्थित है। महाकालेश्वर मंदिर की बात की गई है, कहां पर यह स्थित है? यह स्थित है उज्जैन में। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ओके, तो गाइस ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपकी प्रीवियस एग्जाम के पूछे गए थे और आपकी आने वाली एग्जाम के अंदर पूछे जाएंगे। आई होप कि गाइस आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन का जो बटन आपको दिखाई दे रहा है उसको जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एंड धमाकेदार क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए thank you, good bye and take care.